दोस्तों, विश्व भर में कोविड 19 एक महामारी का रूप ले लिया है और यह कब तक खत्म होगा इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। इलाज पे शोध जारी है, अभी तक कोई इलाज पक्का मिल नहीं पाया है। तो इसके बचाव के लिए हमें अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना पड़ेगा और इसके लिए तरह तरह के गाइडलाइन आयुष मंत्रालय की आ रही है। तो आज हम आपको आयुष मंत्रालय की ओर से बताए गए आयुष क्वाथ के बारे में बताएंगे। दोस्तों, इसके साथ आपको गर्म पानी का सेवन करना चाहिए, सुबह शाम प्राणायाम करना चाहिए, ध्यान आसन करना चाहिए, बासी भोजन का परहेज करना चाहिए, ताज़ा भोजन और हल्का सुपाच्य भोजन करना चाहिए। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कोरोना वायरस से लड़ने के लिए एक बेहतरीन क्वाथ, और इसके साथ आप मास्क लगाइए, घर से बाहर ना निकलिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, Ak Ayurveda में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको आयुष क्वाथ बना के दिखाएंगे जो कि निदेशालय आयुर्वेद विभाग राजस्थान द्वारा निर्धारित किया गया है। इसके अंदर चार चीज़ें मिलाई होती हैं, इनके बारे में हम आपको बताएंगे और इसको कैसे बनाना है वो बना के दिखाएंगे। दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों, इस क्वाथ को बनाने के लिए चार चीज़ों की आवश्यकता होती है जो कि आमतौर पर हमारे घर पर मिल जाती हैं। दोस्तों, इसकी मात्रा के बारे में बताया गया है कि तुलसी पत्र अगर आप 20 ग्राम लेते हैं तो 10 ग्राम दालचीनी, 10 ग्राम सौंठ और 5 ग्राम काली मिर्च मिला के कुल 45 ग्राम औषधि आपको तैयार करनी होती है। फिर इसको 3-3 ग्राम प्रयोग करनी होती है। दोस्तों, तुलसी पत्र calcium, vitamin A, B, C, K से भरपूर होते हैं। आयरन और जिंक इसमें खूब मात्रा में पाया जाता है। अगर तुलसी पत्र ना मिले तो आप तुलसी पंचांग का प्रयोग भी कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा जो हमारी अगली औषधि है दालचीनी। दोस्तों, दालचीनी एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लामेटरी प्रभाव रखती है, वात और कफ को संतुलित करती है और पित्त को बढ़ाती है। दोस्तों, ये हृदय के लिए, दिमाग के लिए बहुत ही फायदेमंद औषधि है और मधुमेह को नियंत्रित करती है और पाचन के लिए बहुत अच्छी औषधि है, मानसिक शांति प्रदान करती है। दोस्तों, अगली औषधि है हमारी सौंठ। सौंठ दोस्तों अदरक का सूखा हुआ रूप होता है, सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छी औषधि है। अगर सौंठ ना मिले तो आप अदरक का प्रयोग करके भी उपयोग में ला सकते हैं। दोस्तों, इसी तरह अदरक का प्रयोग करने से गले की खराश ठीक होती है और सर्दी जुकाम से निजात मिलती है, इम्यूनिटी पावर डेवलप होती है। लास्ट औषधि हमारी काली मिर्च, इसका भी प्रयोग सर्दी जुकाम के लिए आमतौर पर किया जाता है। यह दीपन पाचन औषधि है। इस तरह से कुल मिला के चारों औषधि हमें लेनी होती हैं। दोस्तों, कोविड 19 के संक्रमण से बचाव तथा रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए ये बहुत ही सरल और सहज उपाय है जिसका प्रयोग करके आप फायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, चारों औषधियाँ लेके इनको यवकूट कर लें, इमाम जस्ते में डाल के अच्छे से कूट लें। फिर एक व्यक्ति के लिए 3 ग्राम की औषधि लें, उसको 150 ml पानी में डालें और फिर उबाल के इसका सेवन करें।
दोस्तों, मीठे के रूप में इसमें गुड़, मुनक्का मिला सकते हैं, उसको मिला के आप इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, इसके साथ साथ गर्म पानी का सेवन करना चाहिए, ठंडे व बासी भोजन का परहेज रखना चाहिए, प्राणायाम योग में समय देना चाहिए, 30 मिनट का अभ्यास जरूर करें और भूखे प्यासे लंबे समय तक ना रहें। दोस्तों, आप हल्दी, जीरा, धनिया, लहसुन का प्रयोग भी भोजन में खूब करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो कम से कम वीडियो को लाइक करके जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। दोस्तों, हल्दी युक्त दूध का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। गिलोय, तुलसी, अदरक, काली मिर्च, मुनक्का उबाल के भी सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा नासिका पे आप तिल, सरसों या नारियल के तेल का लेप भी कर सकते हैं। दो दो बूंद आप नाक में डाल सकते हैं और मुंह को और नाक को मास्क से ढक कर रखें तो आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। तो दोस्तों, ये आपका काढ़ा तैयार हो गया है। इसके सेवन से आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको फेफड़ों में कोई तकलीफ हो या फिर सांस लेने में कोई तकलीफ हो या आपको सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, बार बार गले में खांसी हो रही है, सूखी खांसी आ रही है, सिर दर्द हो रहा है, बुखार हो रही है या फिर आपको सांस लेने में कोई तकलीफ हो रही है, बदन दर्द हो रहा है या किसी तरह की आपको कठिनाई महसूस हो, इन जैसे जुकाम के कोई भी लक्षण अगर आपको काफ़ी दिनों से हों तो नज़दीकी सरकारी स्वास्थ्य केंद्र पर जाइए, अपनी जांच कराइए और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। दोस्तों, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें। Ak Ayurveda आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करता है। धन्यवाद।